पिछले काफी दिनों से क्वेश्चंस आ रहे थे आरती ग्रुप के ऊपर, स्पेशली Aarti Surfactants और आरती इंडस्ट्री, इनको लेके काफी कुछ पूछा जा रहा था। कुछ लोगों ने Aarti Drugs के ऊपर भी पूछा था। तो आरती ग्रुप की चार कंपनीज है, उन चारों कंपनी को रिव्यू करेंगे आज, उनके चार्ट्स देखेंगे। पहला यहाँ पे है आरती इंडस्ट्रीज, दूसरा हम पढ़ेंगे Aarti Pharma और एक है Aarti Surfactants, उसका भी हम जानकारी लेंगे, and the another one is Aarti drug. तो इन चारों कंपनियों का एक टेक्निकल रिव्यू लेते हैं, आज की डेट में सिचुएशंस क्या है और ग्रुप के अंदर क्या चल रहा है वो सारा समझने की कोशिश करेंगे। आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए, कौन से सेक्टर, कौन से ग्रुप, कौन से स्टॉक पे चाहिए, उसका नाम कमेंट बॉक्स में आप बता सकते हैं। डिस्कशन को अपने एडवाइस साथ जरूर बात करिए और फिर कोई बाय सेल का डिसीजन लीजिए। वीडियो को सिर्फ लर्निंग पर्पस के लिए आपको देखना है। इससे पहले एक इंपॉर्टेंट अनाउंसमेंट, अभी हमने अगस्त में एक वेबिनार किया था तीन अगस्त को, जहां पे वन थाउजेंड टू वन थाउजेंड या इलेवन हंड्रेड से ज़्यादा लोगों ने अभी तक उस वेबिनार को देखा है। तो आपका रेस्पॉन्स बड़ा शानदार था। मेरा प्रॉमिस था कि मैं हर महीने ऐसे वेबिनार लेके आऊँगा। तो इस महीने यानी कि सितंबर के अंदर भी आपके लिए एक वेबिनार आएगा, क्योंकि अभी अगस्त चल रहा है तो सितंबर में आपके लिए एक वेबिनार आएगा। सात सितंबर को एक वेबिनार ला रहे हैं, जो कि आप ज्वाइन करना चाहें तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो फॉरगेट मत करिए, ज्वाइन करिए और कनेक्ट होइए, और चार्ट की लर्निंग अगर लेना चाहें तो ज़रूर उस वेबिनार का हिस्सा बन सकते हैं। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन मिलेगा, आप जुड़िए और वेबिनार का आनंद लीजिए। बात करते हैं आरती इंडस्ट्रीज के ऊपर। तो आरती इंडस्ट्रीज का कंप्लीट पहले डाटा समझिए। This is the weekly chart. एक अपसाइड का ट्रेंड रहा था, उस अपसाइड ट्रेंड के बाद में याद दिलाना चाहूंगा आप लोगों को, हमने साढ़े चार सौ पे आरती इंडस्ट्री को पिक किया था जब स्टॉक ऐसे फॉल कर रहा था। हमने यहाँ पे बात करी थी, हमारे वीडियोस हैं कि यही स्टॉक का बॉटम मिलेगा आपको, और ये रीजन भी मैंने समझाया था कि यहाँ पे डिमांड जोन है। और जब डबल बॉटम ट्रिपल बॉटम लगा तब हमें कंफर्मेशन आया कि यहाँ से बॉटम है और एक अपसाइड का जो पोटेंशियल है वो बना था। तो अपसाइड पोटेंशियल के बाद में अभी स्टॉक जो है एक इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ले रहा है 760 के अराउंड, यहाँ पर 760 के पास में। 760 से स्टॉक ने एक जबरदस्त मंदी दिखाई है कुछ ही समय में। अब ऐसा क्यों हुआ है वो हमें समझना होगा, और साथ में ये भी बात करनी होगी कि आज की डेट में क्या आरती इंडस्ट्रीज के जो फंडामेंटल्स है वो इतने खराब हो गए कि ये चल ही नहीं सकता, ऐसा नहीं है। जरा इस चार्ट को एक बार आप समझिए, जरा जूम करते हैं इसको समझना। ये जो आपको दिखा है यहाँ पे, इसको समझने की कोशिश करिए। ये जो यहाँ पे कहानी हुई है ये क्यों हुई है मैं समझाता हूँ आपको। एक्चुअली आरती इंडस्ट्रीज के रिजल्ट्स आए थे, ध्यान से समझना। रिजल्ट्स, ये रिजल्ट्स थे, और रिजल्ट्स कैसे थे? अच्छे थे। क्या रिजल्ट्स खराब थे? नहीं, रिजल्ट्स अच्छे थे। मैंने खुद यहाँ पे एक पोजीशन बिल्ड करी थी 750 के आसपास, एक पोजीशन बिल्ड करी। उसके बाद में मैं वेट कर रहा था कि रिजल्ट आ जाए। रिजल्ट आने के बाद स्टॉक 765 पे खुलता है, लेकिन अगले दिन जैसे ही 765 के बाद ये वापस 750 आता है, मैंने अपनी पोजीशंस काटी थी। और इस बात की इंफॉर्मेशन हमारे जो चैनल के एसटीपी चार्ट स्कैनर वाले मेंबर उनको सबको पता है। मैंने यहाँ पे अपनी पोजीशन काटी थी कि मैं इस पोजीशन को काट रहा हूँ। मैंने लिया है 750 पे, 765 जाने के बाद वापस 50 है, मैं काट रहा हूँ। उस काटने का रीजन मैं आपको बताता हूँ। एक्चुअली ये स्टॉक रिजल्ट के बाद में टीवी चैनल पे रिकमेंड होता है। क्या होता है? टीवी चैनल पे रिकमेंड होता है। टीवी चैनल पे रिकमेंड होना कोई खराब नहीं होता, लेकिन ये स्टॉक जो है साथ में ट्रेड करता है फ्यूचर एंड ऑप्शन सेगमेंट में। देखिए मैंने अपनी पोजीशंस क्यों काटी थी उसके लॉजिक समझाता हूँ। फ्यूचर ऑप्शन सेगमेंट में ये स्टॉक जो है वो ट्रेड करता है। अब मुझे डर क्या था कि 750 पे मैंने लिया है, 765 आया और आने के बाद वापस 750 आया है, रिजल्ट अच्छे आने के बावजूद, और टीवी पे रिकमेंड हो गया। कोई भी स्टॉक जब टीवी पे रिकमेंड हो जाता है और अगर वो एफ एन ओ कैटेगरी का है, मोस्ट लाइकली वो रिवर्स होता ही है। जो भी टीवी पे बताया गया उसका उल्टा होता ही है मोस्ट लाइकली, क्योंकि वो एफ एन ओ सेगमेंट में से है। ध्यान रखिए, मार्केट में पैसा, आप मार्केट आपसे पैसा नहीं छीनना चाहता अगर आप कैश मार्केट में काम कर रहे हैं, आपके भाव वापस आ जाएंगे 2-3 महीने में। लेकिन अगर आप एफ एन ओ कर रहे हैं, आप में पेशेंस होगा ही नहीं। एफ एन ओ वही करता है जिसको जल्दी पैसा चाहिए, आप में पेशेंस होगा नहीं और यहाँ पर मार्केट आपकी धुलाई करेगा। डेली चार्ट पे लेके चलता हूँ, आप जरा इसको ध्यान से देखिएगा हुआ क्या था, आपकी भी आंखें खुलनी चाहिए। लुक एट दिस, हम यहाँ पे इसकी बात करते हैं। देखिए ये वाला सिनेरियो, ये वाला सिनेरियो हुआ था और इस टाइप से एक फॉल आई और फॉल के बाद में अब लंबा सपोर्ट जो 560 600 की पूरी एक रेंज है जो एक बड़ा सपोर्ट है। तो जो भी एफ एन ओ ट्रेड करते हैं उन लोगों के लिए सबक है कि मार्केट ऐसे ही गिरता है, कोई न्यूज़ वूज कुछ नहीं होती है तो भी गिर जाता है। और न्यूज़ देखो बना के दे दी, दे भी जाती है कि देखो ये न्यूज़ आ गई केमिकल सेक्टर से रिलेटेड इसलिए गिर गया। ऐसा कुछ नहीं होता है। टीवी पे जो चीज़ आएगी, जहां हैवी पोजीशंस रिटेलर्स की बनेगी वहां गिरेगा। और ये चीज़ आपको भी समझनी होगी कि हमें उसके अकॉर्डिंग अपने डिसीजंस लेने आने चाहिए। अब इसको समझिए, यहाँ पर राइट नाउ क्या हो रहा है। आरती इंडस्ट्री का ओवरऑल ट्रेंड देखा जाए तो ओवरऑल ट्रेंड बुलिश है लॉन्ग टर्म का। शॉर्ट टर्म का ट्रेंड देखा जाए तो वो साइडवेज है। ये एक साइडवेज हो गया मंथली चार्ट पे ओवरऑल ट्रेंड देखा जाए, और इस साइडवेज में 760 और 560 एक रेंज के अंदर जो है स्टॉक कैद हो गया है, इस रेंज में है, जिधर कटेगा उधर फटेगा। यानी फिलहाल कोई लंबी तेजी का सोच रहा है तो उसके काम का तो नहीं है, ये हमें पता चला। एक बार इसके सारी ड्राइंग को हाइड करते हैं, ड्राइंग हाइड करके हम इतना समझने की कोशिश करिए। ये देखिए यहाँ पे ये आइडिया आपको लगेगा, इन लेवल्स के ऊपर आरती इंडस्ट्री की क्लोज चाहिए, जो 750 760 के इसके ऊपर क्लोज चाहिए। वीकली भी आ गई, डेली भी आ गई तो भी एनएफए खूब चलेगा। लेकिन क्या हम ये कह सकते हैं यहाँ पर जो लोग ऑलरेडी पैसा लगा के बैठे हैं, ऑलरेडी पैसा नीचे से जो लगा के बैठे हैं, क्या वो बेचेंगे? फिलहाल तो नहीं बेचेंगे क्योंकि ऑलरेडी करेक्शन आ चुका है। और जो लोग फ्रेश एंट्री करना चाहते हैं, सबसे इंपॉर्टेंट ये होगा कि ऑलरेडी लेके बैठे हैं वो तो चलो अलग बात है, वो तो होल्ड कर सकते हैं, लेकिन जो फ्रेश लगाने वाले हैं क्या वो यहाँ पे आएंगे? तो भाई वो बिग बाय में तो नहीं आएंगे, बिग बुल्स जो है वो तो अभी नहीं आएंगे, उनके लिए तो नो, वो तो नहीं आने वाले हैं। तो यहाँ पे पैसा किसका लगेगा? जो इसको इस रेंज में एक्यूमुलेट कर सकता है। कौन सी रेंज? 560 600 की ये रेंज। इसमें जो एक्यूमुलेट करने वाले हैं वही इसे देखेंगे, बाकी स्विंग वालों के काम का नहीं है। क्या यहाँ पे स्विंग का काम है? आंसर इज नो, स्विंग वालों का काम का नहीं है। क्या आरती इंडस्ट्री बेकार हो गई? क्या ये कभी नहीं चलेगी जिंदगी में? ऐसा बिल्कुल नहीं है। एक्यूमुलेट करने वाले ध्यान से सुनिए, 2 4 5 महीने रुकिए, वापस आप देखेंगे ये यहीं से 20-30% ऊपर हो जाएगा। अभी जैसे मान लीजिए 560 600 की रेंज है, यहीं से 20-30% ऊपर आपको 5-6 मंथ में वापस दिखने की संभावना रहती है। ऐसा होता है, हर बार ऐसा होता है।
कि जो स्टॉक टीवी पे रिकमेंड होने के बाद गिरते हैं वो वापस ऐसे ही करते हैं, लेकिन उनमें थोड़ा समय लगता है क्योंकि लोग हैवी एफ एन ओ पोजीशन बना के बैठे हैं ना, तो ऐसा होता है। अब इसको एक बार डेली चार्ट पे मैं समझाना चाहूँगा। यहाँ देखिए, ये जो ये देखिए छोटी सी रिकवरी आपको एक दिख रही होगी यहाँ पर। चलिए इसको थोड़ा जूम करते हैं, जूम आउट, यस, ध्यान से देखिए, this is a demand zone. ये आपको एक मेजर डिमांड जोन जो है वो नजर आ रहा होगा टोटल। अब देखिए एक हल्की रिकवरी आई है, इस रिकवरी के भरोसे आप नहीं जा सकते। एक अच्छी रिकवरी आए फिर गिरे, फिर जब वो ऐसे जाए तो हमें कंफर्मेशन होता है कि अब जो सेलिंग प्रेशर क्रिएट हुआ था वो सेलिंग प्रेशर बुल्स ने खींच लिया है, अब उनको डर नहीं है और वो ऊपर खींच सकते हैं। लेकिन फिलहाल ऐसे कोई संकेत नहीं है, तो स्विंग वालों के लिए अवॉइड है और जो एक्यूमुलेट वाले हैं उन लोगों के लिए अपने एडवाइस से बात की जा सकती है। कंपनी अच्छी है, बढ़िया कंपनी है, ध्यान दे सकते हैं अगर आपको अच्छी लगे तो। बात करते हैं अगले स्टॉक पे। अगला स्टॉक आरती ग्रुप से रिलेटेड जो है that is Aarti surfactant limited. चलिए इसको पहले मंथली चार्ट पे समझिए। स्टॉक में देखिए एक शानदार तेजी, तेजी के बाद ये बड़ा करेक्शन 78% का। तो लॉन्ग टर्म के जो लोग कहते हैं कि हम तो 10 साल लेके स्टॉक को बैठे हैं, अगर आपकी कैपेसिटी है इतना बड़ा राइज देख के 78-90% करेक्शन देखने का, तो ही आप 10 साल का सोचिए, वरना 10 साल का मत सोचिए। और टाइमली एग्जिट का सोचिए, जब कंसोलिडेशन के बाद एक ब्रेकडाउन हो रहा है, निकलना आपको आना चाहिए और स्विच करना आना चाहिए। नहीं आता तो मार्केट प्रसाद देने वाला है, ध्यान रखिएगा। तो ये इसकी सिचुएशंस रही है अभी तक की। इसकी ड्राइंग को भी हाइड करते हैं, ध्यान से देखिए। So this is the situation monthly chart पे जो हमें दिख रही है। स्टॉक यहाँ से लगातार इस कंसोलिडेशन फेज में और इन लेवल्स के ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा। 800 डिस्क्लोजर Aarti Surfactants मैंने यहाँ पे पिक किया था, उसके बाद ऊपर गया, स्विंग वाले टारगेट हो गए, मेरे इन्वेस्टमेंट का पार्ट है, अभी भी मेरा इन्वेस्टमेंट इसके अंदर है और मैंने इन्वेस्ट कर रखा है, मेरा कुछ पैसा इसमें लगा हुआ है, ये मेरा तरफ से पर्सनल डिस्क्लोजर। ये स्टॉक में बड़ा ट्रेंड कब है? यहां से 800 के ऊपर जाने पे है। क्यों? अब इसको समझो, जो कंपनी अपने हाई से 77 या 80%, 70-80% नीचे आपको अवेलेबल हो रही हो, प्रॉफिटेबल बिजनेस हो, उसमें कुछ अमाउंट लगा के अगर कोई 4-5 साल का विजन रखता है तो चलता है, कोई दिक्कत नहीं है, उसका भी समय आता है। लेकिन स्विंग जब करनी हो तो प्रॉपर लेवल चाहिए। स्विंग के लेवल की बात करते हैं, उसके लिए डेली वीकली चार्ट पर चलते हैं यहाँ पर। तो स्विंग के लिए आप देखिए फिलहाल कोई आपको ट्रेंड दिख रहा है क्या? यहाँ पर देखिए मुझे फिलहाल कोई ट्रेंड नहीं दिखता, ये साइडवेज ही है। यानी बड़ा ट्रेंड अगर चाहिए तो आप 800 के ऊपर आइए, बड़ा ट्रेंड चाहिए तो 800 के ऊपर आइए। और बड़ा ट्रेंड कौन लाता है? जब स्विंग प्लेयर्स एक्टिव होते हैं, बुल्स एक्टिवेट होते हैं, वहां पे नए प्लेयर्स पैसा लगाते हैं, तब एक बड़ा ट्रेंड बनता है। प्लस जब ब्रेकआउट हो जाता है तो नीचे वाले जो प्लेयर्स हैं जिन्होंने नीचे ले रखा है वो भी खींच लेते हैं हाथ को, वो बेचते नहीं है, वो हाथ खींच के रखते हैं, अब नहीं बेचेंगे, अब थोड़ा ऊपर आने तो फिर सोचेंगे। तो 800 के ऊपर कोई बड़ा ट्रेंड है Aarti Surfactants में, तब तक ये टाइम पास जोन में है। अब इसको एक बार आप ऐसे भी समझ सकते हैं, डेली चार्ट पे चलते हैं, ध्यान से देखिए कितने लंबे समय का कंसोलिडेशन है, आप खुद सोचिए। और इतने कंसोलिडेशन के बाद ये वाला लेवल, ये वाला लेवल, इसकी बात हम कर रहे हैं कि आप इन लेवल्स को काटिए पहले, उसके बाद आगे की कहानी होगी। यानी इसके ऊपर नए बुल्स को सोचना चाहिए, तब तक ये किन के काम का है, उन्हीं के काम का है जो कुछ अक्यूमुलेट करना चाहते हो। क्या जरूरी है कि हम सारे स्टॉक को अक्यूमुलेट करें? नहीं, अपने रिस्क के हिसाब से देख सकते हैं कि हमारे लिए सही है या नहीं है, कुछ पैसा डाल के रखना है या नहीं रखना है। और 2-4 साल का विजन रखते हैं, यहाँ से वापस अगर इधर आ गया तो भी बहुत अच्छे रिटर्न्स मिल जाएंगे।
वो अपने अपने रिस्क टेकिंग पे होता है। बट अगर हम ट्रेड ही करना चाहते हैं, अगर हम स्विंग ही खेलना चाहते हैं इस कंपनी में, तो स्विंग का इंडिकेशन हमें 800 से पहले कोई नहीं है फिलहाल की डेट में, ये ध्यान रखना है। यानी आज की डेट में अगर ऐसे जाता है तो 800 के ऊपर स्विंग देखूंगा मैं, अभी नहीं देखूंगा, ये समझिए आप। मंथली कन्वर्ट करके एक बार फिर से समझा देता हूं ताकि आपके एकदम दिमाग में ये चीज़ उतर जाए। ये ध्यान से देखिए, कितने ही समय से आप देखिए 800 के ऊपर रिजेक्शंस आ रहे हैं। पहले भी ये 800 के ऊपर सस्टेन नहीं कर पा रहा था। देखिए मल्टीपल रिजेक्शंस थे, यानी कुछ ना कुछ चीज़ है। पीछे भी आप देखेंगे तो इन्हीं लेवल्स के आसपास यहाँ पे सपोर्ट बने हुए थे। यही लेवल एक बहुत बड़ा रेजिस्टेंस है। अभी रिसेंट में आइए, इतने टाइम बाद जब स्टॉक ने वापस 800 के आसपास आया, फिर से बेचारे को रिजेक्ट कर दिया गया कि तुम नीचे जाओ। लेकिन एक अच्छी चीज़ क्या है कि यहाँ से गिरावट भी कोई लंबी नहीं आ रही है, तो उनके काम का हो सकता है जो कुछ पैसा लगा सकते हैं। समझिए कि मान लीजिए मेरा ऑलमोस्ट एक स्टॉक में पैसा लगता है 5 लाख, समझिए एग्जाम्पल के लिए कि मुझे एक स्टॉक में 5 लाख रुपए लगाने होते हैं, तो मैं 5 लाख रुपए आरती में नहीं लगाऊंगा सर्फेक्टेंट में, मैं इससे भी करीब आप कर लीजिए इसका 40% या 60% के आसपास रुपीज़ 2 लाख मुझे आरती इंडस्ट्री में 2 लाख लगाने हैं, मैं इससे ऊपर नहीं लगाऊंगा। इसको आप 50,000 या 20,000 भी कर सकते हैं, जैसे आपकी मर्जी है। मैं एक एग्जाम्पल दे रहा हूँ। मैं नॉर्मली एक स्टॉक में मानो 5 लाख रुपए लगा रहा हूँ आरती जैसे में, क्योंकि यहाँ पे कुछ है नहीं, मुझे इन्वेस्ट करके बैठना है, 2 लाख रुपए लगाने हो, मेरे लिए मैक्सिमम कॉर्पस 2 लाख का होगा। अब उस 2 लाख से भी रुपीज़ 1,20,000 और 1,30,000 ये वाला जो लेवल है वो यहाँ पर मैं पार्ट्स में एक्यूमुलेट कर सकता हूँ इस रेंज में, मतलब इस रेंज में मिलता है। तो बाकी का कब लेना है, बाकी का मान लीजिए जो 80,000 या फिर जो 70,000 बचेगा वो मुझे तब लेना है जब कोई बड़ी गिरावट आ जाएगी, तब मैं लूंगा, वरना नहीं लूंगा। और इन सब के लिए मेरा विजन कम से कम 2 से 3 साल का होना चाहिए, तब मैं आगे की बात कर सकता हूं, वरना नहीं कर सकता। ध्यान रखिए, क्लियर हुआ। नॉर्मल जितना पैसा लगाते हैं उसका भी कम लगाना है, और जो पैसा हम निकाला है उसका भी कम लगाना है, मतलब बहुत कम पैसा लगा के हमें स्टार्टिंग करनी है। इस टाइप के कंपनी है ये, फिलहाल ट्रेंड वाला कुछ भी नहीं है, तो ये आपके दिमाग में बैठना चाहिए। कोई जरूरी थोड़ी इसमें काम करे, जहां ट्रेंड है वहां देखो ना, किसी कंपनी से इसकी मोहब्बत थोड़ी कर ली हमने, इस बात को समझिए। तो फिलहाल ट्रेंड मिसिंग है। और ये भी समझ लीजिए, ये जो भाव थे लास्ट में ये वाले लगभग 2022 फरवरी में इसके ऊपर टिका था, उसके बाद इसके ऊपर अभी तक टिका नहीं है सक्सेसफुली, ये ध्यान रखिए। चलते हैं थर्ड स्टॉक पे। जो तीसरा स्टॉक इस लिस्ट में है that is Aarti drugs limited. Aarti drugs का चार्ट देखिए, ये भी देखिए एक शानदार तेजी आती है ग्रुप में, और ये तेजी कब आती है, जब एक कंसोलिडेशन, कंसोलिडेशन के बाद यहाँ से ब्रेकआउट, शानदार तेजी आई, तेजी के बाद पैसा पैसा हो गया एक बार कंप्लीट, काम खत्म, पैसा हजम, उसके बाद एक करेक्शन चालू हुआ, वो करेक्शन 70% था, यह अपने हाई से 70% तक टूट जाता है। 70% टूटने के बाद क्या होता है भाई, 70% टूटने के बाद में सिचुएशन ये होती है, यहाँ से रिकवरी, फिर नीचे यहाँ पे बेस बनते हैं, यहाँ ट्रिपल बॉटम बना है, मैं आपको दिखाऊंगा अभी बेस बनता है, और अभी एक कंसोलिडेशन रेंज को, छोटी कंसोलिडेशन रेंज को तोड़ने की कोशिश हो रही है। इसको तोड़ने के साथ ही इन लेवल्स के गेट जो है वो ओपन हो जाते हैं, और ये टूटने पे नई तेजी का संकेत हमें मिल सकता है। एक बार मैं ड्राइंग वापस लगाना चाहूंगा आप लोगों के सामने। लुक एट दिस, ये वाले जो लेवल है ये आपको दिख रहे होंगे, नीचे में 430 के आसपास एक बॉटम आउट हो चुका है स्टॉक, मतलब जो भी अभी रिसेंट की गिरावट है ऐसा लगता है बॉटम आउट हो गया।
625 के ऊपर चलता है तो नया ट्रेंड बनेगा और स्टॉक में एक लंबी तेजी बन सकती है, कंटिन्यूस ट्रेंड बन सकता है, चांसेस है। तब तक ये स्टॉक इन रेंज में टाइम पास करता हुआ नजर आ रहा है। आइए इसको कन्वर्ट करते हैं एक बार वापस से हम यहाँ पर वीकली चार्ट पे और डेली चार्ट पे। This is the weekly chart. अब ध्यान से देखिए, ये वीकली चार्ट है, स्टॉक को देखिए, ये इस रेंज को काटने की कोशिश कर रहा था, हालांकि वीकली क्लोज इसके ऊपर सक्सेसफुली नहीं आ पाई सॉलिड वाली, ये आपको दिख रहा होगा। लेकिन अगर ये इसके ऊपर अगले वीक टिक जाता है, अगले वीक ये टिक गया तो भी नए बुल्स यहाँ पे एंट्री कर पाए रहे होंगे। ध्यान में रखिएगा, Aarti Drugs एक अपॉर्चुनिटी देने वाला हो सकता है। रुपीस 565 के ऊपर अगर वीकली क्लोज आ गई तो उसके बाद में रुपीस 500 के साथ में सपोर्ट बना के यहाँ पे नए बुल्स आ सकते हैं। तो न्यू बुल्स वहाँ पे आ रहे होंगे जो स्विंग वाले हैं, ये ध्यान में रखिएगा। इसमें आ सकते हैं, बाकी में इतना पैटर्न सॉलिड नहीं था, इसमें ज़रूर दिख रहा है। और उसके बाद में उनके लिए ऊपर में लगभग 620 और 650 रुपए, ये तो इमीडिएट लेवल है ही, उसके ऊपर के और गेट खुलेंगे जिनको हम देखेंगे भी, बट ये तो हमें ईजीली नज़र आ रहे हैं, ऐसा हो सकता है। हमें क्या चाहिए वो हमने रिक्वायरमेंट यहाँ पे क्लियर कर ली। अब आइए आगे चलते हैं, यहाँ बात करते हैं एक बार डेली चार्ट पे। इसको भी आप समझिए कि डेली चार्ट कैसा है। देखिए ये डेली चार्ट पे ये एक गैप छोड़ के गया है, तो 540 तक गैप फिलिंग करने आ जाए तो कोई बड़ी बात नहीं है, ये ध्यान में रखिएगा। यहाँ जूम आउट किया, जूम आउट करके इसको जरा आप ध्यान से देखिए, ये जो पीरियड था यहाँ पर लगभग सितंबर 2023 का था, तो सितंबर 2023 के बाद में फर्स्ट टाइम लगभग सितंबर आने वाला है। So this is one year consolidation. तो एक साल बाद के कंसोलिडेशन के बाद अगर स्टॉक ब्रेकआउट कर रहा है तो चलने की संभावना होती है। अब देखो चलेगा नहीं चलेगा वो किसी को नहीं पता, संभावना होती है। मुझे पूछा भैया आप ट्रेड लोगे? बिल्कुल लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है, मेरे को प्रॉपर सेटअप दिखने दो। इस तरीके से अब जाएगा ना एक सेलिंग प्रेशर लेने के बाद फिर ऊपर आ, मैं छोड़ूंगा ही नहीं, उठा लूंगा मैं तो, मेरे में वो कैपेसिटी है मैं उठा लूंगा। लेकिन मेरे में ये भी कैपेसिटी है कि मैं स्टॉप लॉस को प्रॉपर फॉलो करूंगा और रोना चिल्लाना नहीं मचाऊंगा कि ऐसा चला गया क्या होगा, कोई बात नहीं दूसरे में कमाएंगे और तो क्या होगा। तो ये संभावनाएं हैं कि एक साल के ब्रेकआउट के बाद निकलना चाहिए, फिर भी नहीं निकलता है तो कोई दिक्कत बड़ी है, फिर हमें कुछ नहीं कर सकते। आगे समझिए इसको मंथली चार्ट पे, converting into the monthly chart again इसको समझने की कोशिश करिए। यहाँ पर देखिए ये मंथली चार्ट, ये इनके ऊपर टिकने के बाद में ये जो लेवल्स हैं, ये जो आपको दिख रहे हैं, यहाँ पे आने की कोशिश होगी। और मेरे हिसाब से अब की बार जब इनके पास आएगा तो कोशिश होगा कि ये काट के और ऊपर जाए, तो यानी Aarti Drugs एक ट्रेंड बनाने के मूड में हो सकता है, इसको आप नोट डाउन करके रख सकते हैं। लेकिन हमें कंफर्मेशन 565 के ऊपर आएंगे शॉर्ट टर्म ट्रेंड के बुलिश होने के, और लंबे वाले ट्रेंड के एकदम अगर हमें कंफर्मेशन चाहिए तो लगभग 625 के ऊपर वो कंफर्मेशन हमें मिलेंगे। तो आप अपने हिसाब से प्लान करना चाहें, एडवाइस से बात करना चाहें, डेफिनेटली करिए, but this stock is doing something. और यहाँ से निकलने के बाद जो बड़े रेजिस्टेंस है वो लगभग 750 और 810-15 के आसपास नजर आते हैं, और इनके ऊपर तो फिर कहने ही क्या है, आगे कहानी बड़ी अलग है, बड़ी गजब है। आगे चलिए नेक्स्ट स्टॉक पे बात करेंगे, एक बार इसका वीकली और दिखा देता हूं आपको, उसके बाद हम Aarti Pharma के ऊपर बात करते हैं। सो लुक एट दिस, ये आपको दिखना चाहिए वीकली चार्ट, ये क्या हो सकता है, लाइंस लगा देते हैं एक बार। यस लुक एट दिस, क्या हो सकता है, 625 625, ऊपर निकलने के बाद अब आप खुद सोचिए और क्या हो सकता है, कौन से मेन हर्डल है वो आप चार्ट पे देख सकते हैं। मुझे काफ़ी अट्रैक्टिव लगता है। 625 के ऊपर एक बहुत बड़ा पॉजिटिवनेस आएगी, लेकिन 565 के ऊपर भी 625, 40, 50 तक के स्विंग एक्टिवेट हो जाएंगे, ये ध्यान में रखना है। और 625 के ऊपर वीकली क्लोज आने के बाद तो मजेदार, खत्म, मजेदार चीज आएगी इसके लिए। आगे बात करते हैं, बात करेंगे अब Aarti Pharma के ऊपर। तो Aarti Pharma का चार्ट देखिए, look at this, this is the Aarti Pharma chart. यहाँ पर ये रिसेंट लिस्टेड है क्योंकि आरती ग्रुप में बहुत सारी जो रिस्ट्रक्चरिंग हुई है उसके बाद में एक कंपनी का जन्म हुआ है और उसके बाद में Aarti Pharma का ट्रेंड लगातार बुलिश रहा है। देखिए इसने एक बॉटम लगाया था लगभग दो सौ तीस रुपए के आसपास, और 230 पे बॉटम लगाने के बाद ये लगातार बढ़ते ही जा रहा है। ये बॉटम जो लगा था वो फरवरी फरवरी में लगा था 2023 में, लगभग आज से डेढ़ साल पहले, और डेढ़ साल के अंदर स्टॉक ने दो गुने से ज़्यादा, दो गुने से ज़्यादा रिटर्न दे दिए, दो गुना तीन गुना हो गया। अब इसको राइट नाउ इसका ट्रेंड समझने की कोशिश करते हैं। पहले मंथली चार्ट यहाँ पे देखिए, this is the monthly chart. अब एक चीज़ हमें पता चल गई, ऑलरेडी क्या है, बुलिश है। ऑलरेडी बुलिश है तो नए बुल्स का आना थोड़ा सा मुश्किल होता है, लेकिन ऑलरेडी बुलिश है तो जिनके पास पड़ा है वो बेच सकते हैं ना, तो वो कब बेचेंगे? क्या आज बेचेंगे? नहीं बेचेंगे। वो कब बेचेंगे? आप ध्यान से देखो, यहाँ पे एक बहुत अच्छा डिमांड जोन क्रिएट हुआ है, क्योंकि पहले बहुत बढ़िया सप्लाई जोन बना हुआ था, अब ये बहुत बढ़िया डिमांड जोन बन गया। कितने रुपए पे? रुपीज फाइव फिफ्टी, यानी लॉन्ग टर्म में वो लोग तभी बेचेंगे जब 550 के नीचे आता है। जिनके पास नीचे से लिया हुआ है, जो नीचे से पकड़ के बैठे हैं वो तो नहीं बेचने वाले, तो उनके लिए बड़ा क्लियर है कि वो 550 के साथ इसमें बैठे होंगे, वो तो नहीं बेचेंगे। अब ये बात कर लेते हैं कि क्या यहाँ नए प्लेयर आएंगे तो उनके लिए नए सेटअप चाहिए, तो उसको हम वीकली और डेली पे समझते हैं। आइए, this is the weekly chart. यहाँ पे देखिए, अगर आप थोड़ा सा वीकली चार्ट को समझने की कोशिश करेंगे, ये देखिए अप ट्रेंड में है। अब अप ट्रेंड में आने के बाद में यहाँ पे क्या हो रहा है, वीकली कंसोलिडेशन हुआ है बढ़िया वाला, इसको हम खराब तो कह नहीं सकते, बढ़िया वाला कंसोलिडेशन है। और जिस हिसाब से इस वीक की कैंडल बनी है गजब लगती है भाई, खराब तो नहीं कह सकते इसको, बढ़िया है। डेली पे कंफर्म कर लें, यानी वीकली चार्ट पे ट्रेंड अभी साइडवेज था शॉर्ट टर्म का, वो भी बुलिश होने जा रहा है। लॉन्ग टर्म का तो ऑलरेडी अप ट्रेंड में है, शॉर्ट टर्म का साइडवेज था वो बुलिश होने जा रहा है और और तेजी के संकेत दिखा रहा है। अब एक बार डेली पे कंफर्म करते हैं, आइए इसी चीज़ को। यहाँ पर this is the daily chart. ओहो खतरनाक चीज़ है भाई, डेली पे आपको दिख रहा होगा एक बड़े कंसोलिडेशन के बाद स्टॉक किस टाइप से बिहेव कर रहा है और किस तरीके से निकल रहा है। प्राइस एक्शन भी प्रॉपर फॉलो हो रहे हैं। चलिए इसको मैं ऐसे दिखाऊंगा आपको थोड़ा सा, यस, प्राइस एक्शन भी प्रॉपर फॉलो हो रहे हैं। इस लाइन को आप देखिए, यहाँ से ये लाइन देखिए आप, इन्हीं लेवल्स के पास आने के बाद में स्टॉक किस तरीके से बिहेव कर रहा है। पहले ये क्या था, सप्लाई जोन था, this is this was acting as a big supply zone, now this is acting as a good demand zone. दो जो लास्ट में वेव आई है उन्होंने इसे एक अच्छा डिमांड जोन बनाया है। कई अटेम्प्ट हुए हैं इस लेवल के ऊपर सस्टेन करने के, बट नहीं कर पाया। फर्स्ट टाइम ये क्लोज इसके ऊपर हुई है, जो एक अच्छा संकेत दे रही है, यानी स्टॉक अभी 667 के आसपास खड़ा है। और आज की डेट में हम बात करें तो रुपीस सिक्स हंड्रेड एक शॉर्ट टर्म का सपोर्ट हो सकता है, 600 एक शॉर्ट टर्म का सपोर्ट हो सकता है, हमें पता चला। लॉन्ग टर्म सपोर्ट की बात करें तो रुपीस फाइव फिफ्टी ये एक लॉन्ग टर्म का सपोर्ट हो सकता है, तो ये भी हमें पता चला।
शॉर्ट टर्म सपोर्ट और लॉन्ग टर्म सपोर्ट हमारे सामने आ गए। जो ऑलरेडी लेके बैठे हैं वो तो बेचेंगे नहीं। क्या नए बुल्स आएंगे? यस, एक सेटअप बन रहा है, हो सकता है। क्या ये बहुत सॉलिड सेटअप है? नहीं, बहुत सॉलिड तो नहीं है, लेकिन बुल्स को अट्रैक्ट करने के लिए काफ़ी है। नॉट बड़े बुल्स आएंगे, लेकिन छोटे मोटे बुल्स आएंगे जो इसको खींचने की तैयारी करेंगे, तो उनको अट्रैक्ट करने के लिए काफ़ी है। तो यहाँ पर वो भी 550 के साथ इसमें लॉन्ग टर्म और शॉर्ट टर्म के लिए 600 के साथ इसका ध्यान रख रहे होंगे। तो अल्टीमेटली ये भी अभी बुलिश है, ये बुलिश कहा जा सकता है। बाकी हम जो स्टॉक देखे थे उनमें कहीं न कहीं कुछ ना कुछ कमी नजर आ रही थी, ये थोड़ा सा अप ट्रेंड में काफ़ी अच्छा नजर आ रहा है। तो ये अगर सस्टेन करता है तो अभी 660 के आसपास है, मानो कोई डिप मिलती है तो बहुत ही अच्छा है, 620, 640, लेकिन अल्टीमेटली 600 के नीचे पूरा ट्रेंड वीक होगा शॉर्ट टर्म का, और 550 के नीचे लॉन्ग टर्म का। ऊपर के लेवल्स की अगर बात करें तो यहाँ पे रुपीज़ 705, रुपीज़ 740 और रुपीज़ 790 ये पॉसिबल हो सकते हैं। ओके, तो इनका हमें ध्यान रखना है, ये रेजिस्टेंसेस है जिनका हमें ध्यान रखना होगा, अपनी लाइंस लगानी है, एडवाइस साथ डिस्कस करना है। तो ये Aarti Drugs के ऊपर हमारी डिटेल रही। अब देखिए एक बार पूरा कंप्लीट रिव्यू करते हैं ताकि आप लोगों को क्लियर क्लैरिटी मिल जाए, नॉट Aarti Drugs या Pharma का, सारे का ही। सबसे पहले आरती इंडस्ट्री की बात करते हैं, क्योंकि आप लोगों ने बहुत क्वेश्चंस करे थे आरती ग्रुप के ऊपर। ये आरती इंडस्ट्री, आरती इंडस्ट्री अभी कहाँ है, क्या स्विंग बन रहा है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ स्विंग नो। और इन्वेस्ट वालों के लिए मैं लिखूंगा, जो इन्वेस्ट वाले हैं उनके लिए क्या बन रहा है, एक्यूमुलेट। अब भाई वैल्यूएशन आप चेक कर लेना, थोड़ा सा महंगा है, थोड़ा सा मैं यहाँ पे लिख देता हूँ वैल्यूएशन, वैल्यूएशन थोड़ा सा महंगा है, स्लाइटली एक्सपेंसिव मैं लिखूंगा, एक्सपेंसिव, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है, स्लाइटली एक्सपेंसिव है, थोड़ा सा एक्सपेंसिव है वैल्यूएशन, बट कंपनी अच्छी है जो हमने बात करी। कोई जरूरी थोड़ी आप लगाओ, आपकी इच्छा है, मैं तो आपको जानकारी दे रहा हूँ। आगे समझिए, अब हम बात करते हैं Aarti Surfactants की। तो आरती सर्फ ये वाली बात करते हैं, इसमें स्विंग कब है, इसमें स्विंग है रुपीज़ एट हंड्रेड के अबो, उससे पहले स्विंग है क्या, नहीं है। और इन्वेस्ट की बात करें तो अभी क्या सॉल्यूशन नजर आता है भाई, देखो पहले बात तो, तो अपने वैल्यूएशन चेक करो, थोड़े से एक्सपेंसिव है डेफिनेटली, लेकिन ये ध्यान रखिए इन्वेस्ट उसी के काम का है जो एक्यूमुलेट करके बैठ सकता है दो एक साल, तब सोचना, वरना फिर 800 के ऊपर आए तो सोचो। यानी आप अगर प्रॉपर ट्रेंड को फॉलो करना चाहते हो तो 800 के ऊपर अपने एडवाइस से बात करो, आप एक्यूमुलेट करना चाहते हो तो अभी देख सकते हैं। ऐसी ही बात करते हैं Drugs की, यहाँ पे मैं Drugs लिख देता हूँ। तो Aarti Drugs, इसमें रुपीज़ 565 के ऊपर स्विंग बन सकता है, बिल्कुल बन सकता है, इसका हमें ध्यान रखना है। ओके, अब इन्वेस्ट की बात करते हैं तो इन्वेस्ट वालों के लिए भी ध्यान रखना है कि स्टॉक उस जोन में है जहां पर इसे चलने के लिए अब 625 को काटना जरूरी है। तो आप अभी करना चाहो तो ध्यान रखिएगा कि 625 जब तक नहीं कटता तब तक थोड़ी सी दिक्कत है। 625 कटने के बाद में नया नया ट्रेंड बनेगा, ये आप नोट डाउन करके रखना चाहे रख सकते हैं। और Aarti Drugs के बाद में Pharma की बात कर लेते हैं, या Aarti Pharma, Pharma मैंने आपको एक्सप्लेन कर ही दिया, 550 के साथ बुलिश है और शॉर्ट टर्म में 600 के साथ बुलिश रहेगा। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन आपको मिल गई। I hope आपको पसंद आया होगा हमने जिस तरीके से आरती ग्रुप का रिव्यू किया है।
टेक्निकल बेसिस पे। अब देखिए सारी चीज़ें करने के बाद कोई ज़रूरी नहीं होता कि हम पूरे ग्रुप में पैसा लगाएं। जिस स्टॉक में आपको कंफर्टेबल है, क्विक मनी चाहिए, क्विक वाला स्विंग देखो। आपको लगता है लॉन्ग टर्म बैठना है तो लॉन्ग टर्म माइंडसेट ये होना चाहिए कि यहाँ से गिरा 10-20% तो I will be ready to accumulate, otherwise वो आपके काम का नहीं है। अदरवाइज आप उस स्टॉक में तब देखो जब स्विंग एक्टिवेट हो रहा है और फिर प्रॉपर स्टॉप लॉस के साथ काम करिए। ये आपको डिसाइड करना होता है। हम क्या करते हैं, हमें दिख रहा है कि कोई स्टॉक अभी बॉटम आउट नहीं हुआ है, अभी वो स्विंग नहीं बना रहा, अभी साइडवेज है, और हम इसमें बड़ा पैसा लगाते हैं। अब साइडवेज समझिए इस चीज़ को, मैं आपको एक एग्जांपल देता हूँ। मान लीजिए कोई स्टॉक ऐसे ऐसे ऊपर, सॉरी ऐसे नीचे आया, नीचे आने के बाद वो ऐसे साइडवेज है, ओके, वो साइडवेज है। अब इस साइडवेज में आप यहाँ पे बड़ा पैसा लगाते हो, वो आपके पैसा लगाते ऐसे आता है और आप कहते हो कि सर ये तो मेरा तो गलती हो गया, मैंने तो ऐसा कर दिया मैंने। अरे तो ये होगा ही ना, बेटर होता ना आप इस ब्रेकआउट के बाद आते फिर इसको ऐसा रख के काम करते तो ज़्यादा बेटर होता, लंबा नुकसान तो नहीं लगता कम से कम। आप यहाँ लगाते हो वो साइडवेज साइडवेज रहता है, फिर अचानक ब्रेकडाउन देता है, आपके बेचने के बाद वापस ऊपर आ जाएगा। तो इस तरीके से फॉलो नहीं करना है, ब्रेकआउट की तैयारियां करो, जब ब्रेकआउट के सेटअप एक्टिवेट हो तब देखो। अब आपको ब्रेकआउट देखने नहीं आते तो नेट पे चलता है कि ब्रेकआउट तो फेल होते हैं, अरे तो फेल ही होंगे ना। आप इंट्राडे ब्रेकआउट देखते हो, आपको क्लोजिंग बेसिस ब्रेकआउट समझ नहीं आते, तो उसका तो यही नतीजा होगा। और हम ये सोचते हैं हमें नहीं आता तो किसी को नहीं आता, ऐसा नहीं है। हमें चीज़ों को समझना तरीके से होगा कि काम कैसे करना है, वो चीज़ हमें नॉलेज लेनी पड़ेगी, और वो नॉलेज आपको तभी मिलती है जब आप एक सीखने के लिए तैयार हो जाते हैं। मेरी हमेशा से यही कोशिश रही है कि मैं आप लोगों को सिखा पाऊँ। आई होप आपको एनालिसिस पसंद आई होगी। किसी तरह से मेरी कोई त्रुटि रहे तो क्षमा करने का कष्ट करिए। और ये एनालिसिस अगर आप मुझसे सीखना चाहें वन टू वन तो उसके लिए आपको आना होगा वेब एनालिसिस में, जहां वन टू वन ऑनलाइन आप मेरे साथ सीख सकते हैं। डिटेल आपको डिस्क्रिप्शन में और इस नंबर पर कॉन्टैक्ट करने पर मिल जाएगी। आप चाहें तो इस नंबर पर व्हाट्सअप करके डिटेल मंगवा सकते हैं। ध्यान रखिएगा ये वेब एनालिसिस जो है उसकी फीस रहती है फोर्टी फोर थाउजेंड। एक समय में एक इंसान मेरे साथ सीखता है, तो आपके बजट में है तो डेफिनेटली कॉल करिए। और अगर आप हमारे साथ वैसे कनेक्ट नहीं हो सकते जैसे वेब एनालिसिस में आना चाहें, बट जुड़ना चाहते हैं तो Join Button पर क्लिक करके मेंबरशिप लीजिए और आप हमारे साथ कनेक्ट हो सकते हैं। साथ ही हमारा वेबिनार आने वाला है जल्दी ही 7 September को शाम को 7 बजे से 9 बजे तक। अगर आप ज्वाइन करना चाहें डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, ज्वाइन कर सकते हैं। अगले वीडियो मिलते हैं, तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।